Hello students, Bhagalpur ITI के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोग थंबनेल में देख पा रहे होंगे कि ये वीडियो आपका स्कॉलरशिप के रिलेटेड है। तो ये स्कॉलरशिप किसके लिए मिलेगी और कौन इसके लिए एलिजिबल है, आपको इस वीडियो में पूरा जानकारी मिलेगा। तो इस वीडियो को पूरा देखें और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि आप लोग जैसा कि देख पा रहे हैं कि scheme for post matric scholarship for students belonging to the minorities community. Minorities communities के लिए ये निकला हुआ है, मतलब जो कि माइनॉरिटी में आते हैं, जैसे कि muslim हो गया, सिख हो गया, जैन हो गया, बौद्ध हो गया। तो वैसे स्टूडेंट्स जो माइनॉरिटी कैटेगरी के हैं, माइनॉरिटी में आते हैं, वो इस स्कॉलरशिप को भर सकते हैं। तो इसमें आपका क्या-क्या जो है डॉक्यूमेंट लगेगा, क्या-क्या आपको इसमें प्रोसेस करना पड़ेगा और आप कहाँ पर से फॉर्म फिल कर सकते हैं, उसकी जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगी। सबसे पहले आपको बता दें कि आप ये post matric स्कॉलरशिप आप लोग nsp के वेबसाइट पर भर सकते हैं। आप जैसे ही गूगल में सर्च करेंगे NSP national scholarship portal, आपको वहाँ पर जानकारी सारा मिल जाएगा। nsp पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको वहाँ पर अप्लाई का मिल जाएगा या न्यू रजिस्ट्रेशन। आप लोग पहले जो भर चुके हैं वो फिर अप्लाई कर सकते हैं, जो नए कैंडिडेट है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। बस आपको माइनॉरिटीज़ होना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ कुछ कंडीशन है जो कि अभी आपको इस वीडियो में पता चलेगा। तो चलिए हम लोग जल्दी से सारे चीज़ को जान लेते हैं तेज़ी में। बहुत सारा इसमें चीज़ दिया हुआ है, लेकिन ज़्यादा चीज़ हम लोग नहीं जानेंगे। सबसे मेन बात है कि आपको जो है कम से कम पिछले एग्जाम में 50% मार्क्स आना ज़रूरी है। मतलब अगर आप आईटीआई कर रहे हैं तो आप जो है टेंथ क्लास में मिनिमम 50% आना चाहिए। साथ ही साथ आपका जो इनकम होगा वो 2 लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यानी कि आप जो अपना इनकम सर्टिफिकेट बनवा रहे हैं उसमें ध्यान रखें कि आपका 2 लाख से ज़्यादा का इनकम नहीं हो पेरेंट्स या गार्जियन का। तो 2 लाख से अधिक होने पर फिर आप ये एलिजिबल नहीं रहेंगे आप लोग माइनॉरिटी स्कॉलरशिप लेने के लिए। तो 2 लाख का आपको इनकम बनाना है, 2 लाख या 2 लाख से कम वाला, ओके। तो जिसका 2 लाख से अधिक है वो इसको नहीं भरेंगे। आगे अगर हम लोग देख लें इसका कि इसमें आपका जो भी पेमेंट वगैरह होता है आपको सारा चीज़ ऑनलाइन हो जाएगा। ऑनलाइन ही आप फॉर्म फिल करेंगे। ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के बाद आप लोग जो है वहाँ से अपना सारा डॉक्यूमेंट जो वहाँ स्कैन करके लगाएंगे वो डॉक्यूमेंट के साथ आप अपने अपने संस्थान, इंस्टीट्यूट या आईटीआई में ऑफिस में आकर के जमा करेंगे। वो जमा करने के बाद ही आपका फिर यहाँ से वेरीफाई किया जाएगा कॉलेज के स्तर से। तो आप लोग ये नहीं कि सिर्फ वहाँ फिल कर देंगे फॉर्म और फिर हो गया। फॉर्म फिल करने के बाद जो वहाँ से प्रिंट आएगा उस प्रिंट को आप लेकर के अपने कॉलेज आएंगे और कॉलेज में आ करके सारे डॉक्यूमेंट का जेरोक्स दे करके फिर आप यहाँ जमा करेंगे। तब हम लोग यहाँ से आपका वेरीफाई करेंगे, तभी आपका पूरा फॉर्म समझिए कि भराएगा। ये नहीं कि आप लोग वहाँ छोड़ देंगे सिर्फ अप्लाई करके, ठीक है। तो आप लोग जो भी स्टूडेंट है जो आईटीआई में फर्स्ट ईयर में पढ़ रहे हैं या सेकेंड ईयर में पढ़ रहे हैं वो इसको फ्रेश से अप्लाई कर सकते हैं।
तो आपको इसमें क्या-क्या चीज़ चाहिए, इसमें क्या-क्या लग सकता है आपको डॉक्यूमेंट, वो भी ध्यान देना है कि मैं आपको बता दे रहा हूँ कि इसमें आपको क्या-क्या चीज़ लगेगा। तो सबसे पहला चीज़ तो आपको ये जान लेना है कि आपको आधार कार्ड चाहिए। ओके, आधार कार्ड चाहिए, जो कॉलेज में जो फ़ी दे रहे हैं उसका स्लिप चाहिए, रसीद चाहिए, फ़ी का स्लिप चाहिए। ओके, ये आपको चाहिए ही चाहिए। फिर इनकम सर्टिफिकेट चाहिए आपको, इनकम सर्टिफिकेट चाहिए कि आपका क्या है गार्जियन का इनकम, बैंक डिटेल चाहिए, बैंक का पासबुक लेकर के रखेंगे, उसका आपको सारा डिटेल उसमें फिल करना होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। और बैंक का अकाउंट जो होगा वो सिर्फ और सिर्फ जो अप्लाई कर रहे हैं स्टूडेंट उन्हीं के नाम पर होगा, किसी भाई के नाम पर या माँ के नाम पर या पापा के नाम पर नहीं होना चाहिए। आपके नाम पर वो अकाउंट होना चाहिए और वो अपडेट होना चाहिए, ये नहीं कि बंद हुआ अकाउंट दे दीजिएगा तो फिर आगे चलकर आप ही को परेशानी होगी। इनकम भी जो बनाइएगा वो एक साल के अंदर का होगा और दो लाख से कम का होगा। फी स्लिप मतलब जो रसीद आप लोग कटाते हैं यहाँ से जो पेमेंट का देते हैं वो भी रखना होगा, क्योंकि वहाँ जब आप अप्लाई करने जाएंगे वहाँ से एक प्रिंट होकर के कॉलेज को साइन मोहर करना पड़ता है, उसमें सारा चीज़ लिखना पड़ता है कि आप यहाँ के स्टूडेंट हैं, क्या सेशन है आपका, क्या ट्रेड है आपका, क्या रोल नंबर है, कितना फ़ी आप दे रहे हैं। आधार, आधार आपका सही सही होना चाहिए कि आप कहीं गलती तो नहीं किए हुए हैं आधार में, तो सारा चीज़ आप लोग ध्यान देंगे और तभी आप इसको अप्लाई करेंगे। तो ये सब बातें आप ध्यान जरूर रखेंगे, ठीक है। तो कौन-कौन इसको फिल कर सकते हैं? जो स्टूडेंट आईटीआई में अभी पढ़ रहे हैं, जो स्टूडेंट अभी इलेवन में पढ़ रहे हैं, जो ट्वेल्व में पढ़ रहे हैं, वो इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यह बात आप ध्यान रखेंगे, अप्लाई करने के टाइम आप सारा डॉक्यूमेंट लेकर के वहाँ पर जाएंगे, स्कैन करेंगे या अपने से अगर करना होगा तो सारा डॉक्यूमेंट आप पहले से कर लेंगे। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें क्या है कि ये nsp जो है भारत सरकार का पोर्टल है, nsp के थ्रू भराता है, तो आपका अकाउंट में डायरेक्ट भारत सरकार के तरफ से ही पेमेंट आएगा, आपको कॉलेज में बार-बार नहीं आना है। आप लोग अप्लाई कर देंगे, कॉलेज में डॉक्यूमेंट जमा करेंगे, वेरीफाई हो जाएगा कॉलेज, कॉलेज स्तर के बाद फिर डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट से फिर स्टेट, और स्टेट के बाद फिर वहाँ nsp से वेरीफाई होने के बाद आपको पेमेंट अपने आप अकाउंट में मिलेगा। लेकिन ये नहीं कि आप लोग परेशान हो जाएं कि सर अभी तक आया नहीं है पेमेंट, उसके लिए आप खुद अपना nsp के पोर्टल पर जा करके जो एप्लीकेशन आईडी मिलेगा उससे आप लोग चेक कर सकते हैं। ओके, अब मेन चीज़ क्या है यहाँ पर देखिए, ध्यान देने वाला बात है कि आपको कह रहा है कि बैंक अकाउंट हमेशा बार बार बता रहे हैं, बैंक अकाउंट जो होना चाहिए वो जेन्युइन होना चाहिए और केवाईसी किया हुआ होना चाहिए, यानी कि अपडेटेड होना चाहिए वो, कि आपका वो खाता चल रहा है, बंद वाला अकाउंट आपको नहीं देना है। ओके, चलिए अब हम लोग इसका डेट जान लेते हैं कि ये डेट क्या है इसका फॉर्म भरने का। तो हम लोग जो ये फॉर्म भरेंगे, ये फॉर्म है मेरा post matric scholarship. हम लोग जो फॉर्म फिलअप करेंगे वो post matric यानी कि मैट्रिक के बाद वाला है स्कीम। तो इसका जो है डेट आपको ओपन टिल थर्टी वन दिख रहा है आपको इकतीस दस दो हज़ार बाईस, यानी कि इकतीस आपका अक्टूबर 2022 तक आप भर सकते हैं। लेकिन उतना वेट नहीं करना है क्योंकि सर्वर का प्रॉब्लम हो सकता है, तो उससे पहले आप लोग फॉर्म को फिल कर लेंगे 31 अक्टूबर 2022 के पहले। जिसका डॉक्यूमेंट नहीं बना है, अभी टाइम है, वो सारा डॉक्यूमेंट अपना इनकम वगैरह सारा चीज़ बना ले। अगर जिनका बैंक अकाउंट नहीं है वो बैंक अकाउंट भी खुलवा लेंगे। तो ये डेट आप आगे का ये सब मत देखिएगा, ये सब कॉलेज के लिए है, स्टेट के लिए है और nsp के लिए है, वो वेरीफाई करेगा। आपके लिए ये डेट है इकतीस अक्टूबर 2022 तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। muslim विद्यार्थी, बौद्ध, जैन, ये सब विद्यार्थी भर सकते हैं जिनका कि मैट्रिक पास हो गए हैं, वो इंटर कर रहे हैं, वो या ग्रेजुएशन कर रहे हैं, पॉलिटेक्निक कर रहे हैं, आईटीआई कर रहे हैं, चाहे वो आईटीआई के फर्स्ट ईयर में हो या सेकेंड ईयर में हो, चाहे वो किसी भी ट्रेड के हो, इकतीस तारीख तक भर सकते हैं और दो लाख से जिनका इनकम कम हो। तो चलिए ये वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के बीच शेयर करें जो एलिजिबल होंगे फॉर्म भरने के लिए, ताकि वो भी फॉर्म फिल कर सके। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच शेयर करें, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सारा नोटिस मिल सके। Thank you.